हाँ नमस्कार भाई। आज एक बहुत गंभीर मुद्दे पे मैं बात करने वाला हूँ। ध्यान से अगर आपके पास पाँच मिनट का समय हो तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और समय नहीं हो तो आप अभी छोड़कर वीडियो जा सकते हैं। देखिए, हमारी सोसाइटी की एक बहुत बड़ी समस्या बन चुका है आज का हमारा जो आधुनिक तकनीक है। मैं बात कर रहा हूँ मोबाइल के बारे में। थंबनेल देखकर आप समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। हमारे जो युवा हैं, हमारे भारत की जो इस समय ताकत क्या है, हमारे भारत की सबसे बड़ी ताकत है हमारे युवा। और हमारे युवा की शक्ति कहाँ जा रही है? आधुनिक तकनीकी को इतना ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, इतना ज़्यादा यूटिलाइज़ कर रहे हैं और सही डायरेक्शन में नहीं, ऐसे जगह पर यूटिलाइज़ कर रहे हैं जो उनको, उनके जो दिनचर्या है, उनका जो जीवन है पूरी तरीके से बर्बाद कर रही है। <clears throat> मैं दो तीन मुद्दों पर बात करना चाहता हूँ। हालांकि मोबाइल से मोबाइल से जुड़ी मैं कई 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 चीज़ों पर मैं बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन एक छोटा सा वीडियो बना के मैं बस कुछ कुछ चीज़ें बता रहा हूँ कि किस तरीके से मोबाइल जो एक आधुनिक तकनीक के तौर पर आई, जो हमारे काम को आसान करने के लिए आई, लेकिन आज जो है हमारी सोसाइटी को किस तरीके से तोड़ती चली जा रही है। अगर आपके पास दो मिनट समय हो तो भाई ध्यान से सुनिएगा। और अगर आपको ऐसा महसूस होता है, अगर आपने कभी सोसाइटी में बैठ कर या फिर कहीं ऐसा देखा हो कि वास्तव में ऐसी चीज़ हो रही हैं, तो और लोगों के साथ वीडियो को शेयर कर सकते हैं। मैं लाइक सब्सक्राइब के लिए बोलता बोलता नहीं हूँ, ठीक है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। <clears throat> खासकर हमारा भारत जो है किसानों का देश कहा जाता है, ठीक है। किसान, हमारे देश में किसानों की संख्या बहुत भारी मात्रा में है, किसानों का देश कहा जाता है। और किसान अधिकतर निवास करते हैं गांव में, अधिकतर क्या लगभग लगभग निवास करते हैं गांव में। हमारे गांव में पहले इतना ज़्यादा जो है आधुनिक तकनीक नहीं था, लेकिन जब से आधुनिक तकनीक जो है गांव में एंटर कर गई है, जब से गांव में आधुनिक तकनीक जाने लगी है, मैं शहरों की बात नहीं कर रहा हूँ अभी तो फ़िलहाल मैं गांव की बात कर रहा हूँ। शहरों में तो लोगों के पास अभी फ़िलहाल समय ही नहीं बचा है कि एक दूसरे से बैठकर कुछ समय के लिए बात कर सकें। मैं गांव में पहले ऑब्जर्व करता था, आज से करीब आठ दस साल पहले किसी वृक्ष के नीचे आठ दस लोग बैठकर, आठ दस लोग जब बैठते थे तो कम से कम किसी मुद्दे पर बात बातचीत किया करते थे। समाज में क्या दिक्कतें चल रही हैं, या फिर किसी के घर कोई समस्या है, या फिर इतना कुछ नहीं कर रहे हैं तो कम से कम एक दूसरे का दुख सुख लोग बांट लिया करते थे। लेकिन जब से मोबाइल आ गया है, मोबाइल हालांकि मैं इसको ख़राब तकनीकी नहीं मान रहा हूँ, ये ये एक व्यक्ति की यूज़ करने के ऊपर है कि आप मोबाइल को किस तरीके से उसका उपयोग कर रहे हैं, सदुपयोग कर रहे हैं कि दुरुपयोग कर रहे हैं। मैं कई बार इसको ऑब्जर्व करता हूँ कि एक अगर पाँच छः लोग कहीं एक जगह पर बैठे हुए हैं तो कोई व्यक्ति किसी से बात करने के लिए तैयार नहीं है, और सभी लोग एक छोटी सी तकनीक, एक छोटा सा हमारे पास एक टेक्नोलॉजी है जो पूरी तरीके से कैद कर चुकी है। लोग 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 घंटों घंटों तक मोबाइल में ही देखकर लगातार स्क्रॉल करते चले जा रहे हैं, देखते चले जा रहे हैं। पास में कौन बैठा है, कौन क्या कर रहा है, कोई मतलब नहीं है। ऐसा लगता है कि मतलब पूरी तरीके से कनेक्शन टूट चुका है। मुझे यहाँ तक ऐसा लगता है कि अगर एक व्यक्ति को एक मोबाइल दे दिया जाए और उसको उसको कहीं ऐसी जगह बैठा दिया जाए जहाँ पर बहुत अच्छा एंटरटेनमेंट या कुछ ऐसा चल रहा हो, तो उससे कोई मतलब नहीं है। अगर एक बार व्यस्त हो गया तो भाई व्यस्त हो ही गया। मैं ऐसे ऐसे लोगों को भी देखा हूँ कि जो आठ आठ दस दस बारह बारह घंटे तक लगातार उसका मतलब मोबाइल को इतना चूस ले रहे हैं। वास्तविकता यह है कि मोबाइल को चूस नहीं रहे हैं, मोबाइल उनको चूस ले रही है। मेंटली तो ब्लॉक कर दे रही है, दूसरी चीज़ के डिप्रेशन दे रही है पूरी तरीके से, तीसरी चीज़ की सोसाइटी में सोसाइटी में जो युवाओं का माइंडसेट है पूरी तरीके से चेंज कर दे रही है। घर में घर में कलह पैदा हो रहा है, इसका बहुत बड़ा कारण मोबाइल है। जब उसको आप ऑब्जर्व करेंगे, एक्चुअली क्या है देखिए, सोशल मीडिया सोशल मीडिया से आप कैसे जुड़े हुए हैं, मोबाइल के माध्यम से ही जुड़े हुए हैं। मोबाइल पर जितने भी कंटेंट आ रहे हैं, ऐसे कंटेंट आते हैं जो जो आपके लायक नहीं है। कुछ कंटेंट तो हैं कि आपके लायक हैं, कुछ कंटेंट ऐसे हैं जो आपके लायक नहीं है, लेकिन फिर भी जब वो कंटेंट आपके सामने मल्टीपल टाइम आ रहा है, बार बार जब वो कंटेंट आ रहा है, तो लोग उससे देखकर प्रभावित हो रहे हैं। जैसे मैं आपको एक, एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, मैं इसको गलत या सही जज नहीं कर रहा हूँ, इसको आप बताइएगा। जैसे क्या है कि कुछ चीज़ें जो है शहरों में चलती हैं पहले, ठीक है, शहरों में चलती हैं, हालांकि वो गांव की आवश्यकता नहीं है। गांव के व्यक्ति जो हैं अगर उन लोग को वो चीज़ नहीं मिले फिर भी वो लोग रह सकते हैं, अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकते हैं। और वैसे ही कुछ चीज़ गाँव में भी चलती है, शहर वाले शहर वालों के पास अगर ना आए तो चल सकती है। लेकिन लेकिन बस सोशल मीडिया के कारण सोशल मीडिया के कारण लोग एक दूसरे का देखकर उनको ऐसा महसूस होता है कि ये चीज़ मेरे पास होनी चाहिए, और उस अभाव की पूर्ति करने के लिए लोग तरह तरह से चीज़ें अपनाते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, भाई इसको बुरा मत मानिएगा। अभी आप देखिएगा सोशल मीडिया पर जो ये सुट्टा मारने वाला जो है चीज़ आप देखे होंगे अक्सर, खासकर मैं तो इधर शहरों में ही कहीं कहाँ कभी कभार देखा हूँ, लेकिन कुछ समय से मैं देख रहा हूँ कि गाँव में भी लोग वही वीडियो में देख कर जैसे सुट्टा मारते हैं, फिर वो रील बना रहे हैं। ये सब प्रभाव कहाँ से आया, ये सब बताइए, स्मोकिंग करने का प्रभाव कहाँ से आया? छोटे छोटे बच्चे जो अभी पंद्रह सोलह सोलह साल के बच्चे हैं वो भी लेकर मतलब बस फैशन के लिए, फैशन के लिए, दिखावे के लिए, ये सब प्रभाव कहाँ से पड़ रहा है? एक, एक इस, इसमें सोशल मीडिया का बहुत बड़ा हाथ है। सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा जरिया है सूचना को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने का, लेकिन अगर सूचना तक ही सीमित रहे तो बेहतर है, सूचना तक ही सीमित रहे तो बेहतर है, लेकिन सूचना के माध्यम से हम कई ऐसी चीज़ों को पहुंचा दे रहे हैं एक दूसरे के पास जो उनके पास नहीं पहुंचनी चाहिए। यूट्यूब में एक ऑप्शन देता है कि whether you are above eighteen or not, मतलब अट्ठारह साल के ऊपर है कि नहीं, ऐसे कंटेंट को यूट्यूब रिस्ट्रिक्ट करता है जो अट्ठारह साल के नीचे वाले बच्चों के लिए नहीं है। लेकिन इसमें पेरेंट्स जो गार्जियन हैं, जो उनके भाई बहन हैं, बड़े लोग हैं, उन उन लोग की जिम्मेदारी बनती है कि कम से कम उनको रोकें, ठीक है। और भाई देखिए, सच बताऊँगा तो आपको ये आधुनिक तकनीक हमारे पास इतनी बेहतर है, बेहतर है अगर इसको हम लोग सही तरीके से यूटिलाइज़ करना चाहें तो आप आप समझिए कि कई दिनों का काम आप घंटों मिनटों में कर सकते हैं, कई दिनों का काम घंटों मिनटों में कर सकते हैं। इस पर मैं एक बार विस्तार से चर्चा करूंगा।
आ, लेकिन आप सोचिए कि एक तो एक तो इससे कुछ रिटर्न नहीं मिल रहा है, मोबाइल से कुछ रिटर्न में मिल नहीं रहा है। दूसरा चीज़ कि हमारा समय जा रहा है। तीसरी चीज़ कि मेंटली डिप्रेस हो रहे हैं बच्चे। चौथी चीज़ कि सोसाइटी को एक नए तरीके से गढ़ने का काम कर रहा है। हमारा हमारा कल्चर जो है पूरी तरीके से धीरे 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 खोता चला जा रहा है। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इस सब चीज़ों को एक बार थोड़ा सा आप ऑब्जर्व करिएगा कि आपके फैमिली में भी ऐसी कोई सिचुएशन, ऐसी कोई कंडीशन आ रही है जो जो मतलब जैसे क्या है ना भाई कि फैमिली में आप देखेंगे कि बच्चा लेके मोबाइल चलाया जा रहा है, चलाया जा रहा है, माँ बाप बैठे हैं, भाई बैठे हैं, किसी से कोई बातचीत नहीं है, पूरी तरीके से कनेक्शन कट चुका है। ये सब क्या है? पहले कम से कम कुछ नहीं तो कम से कम दो चार लोग अगर पास में बैठते थे तो एक दूसरे से बातचीत तो किया करते थे। मेरा बस कंसर्न, मेरा चिंतन इतना ही है, मेरी चिंता इतनी ही है कि कम से कम उस जगह पर आप लोग दो चार पाँच दस मिनट के लिए बैठते हैं जब किसी के पास, तो कम से कम यार बंद करके दो चार पाँच मिनट उनसे बातचीत करिए। मैं मैं इस पर एक विस्तार से बात करूंगा आपसे फिर, ठीक है। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। और एक बात मैं आपको बता दूं कि मैं कोई ज्ञान नहीं दे रहा था, मैं इन सब चीज़ों को मैं बहुत बहुत गहराई से ऑब्जर्व किया हूँ, मैं देखा हूँ खुद। और एक चीज़ देखिए कि इस सोसाइटी में मैं भी रह रहा हूँ तो मेरे पर भी थोड़ा बहुत प्रभाव पड़ता है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इन सब चीज़ों से थोड़ा बचा रहूँ, ठीक है। ऐसी बात नहीं कि मैं प्रभावित नहीं हूँ, मुझे प्रभाव पड़ता है इन सब चीज़ों का, लेकिन मैं अपने आप को बचाए रखता हूँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि बढ़िया लगा होगा आपको। ये कोई ज्ञान ज्ञान मैं नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। अब भाई अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।